नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj kumar और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं excel के अंदर thousand separator को किस तरह से यूज करते हैं। ठीक है, जैसे कि हमारे पास कुछ डेटा है, यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो है थाउजेंड का separator यूज नहीं किया हुआ, मतलब कि यहाँ पे जो है कोमा नहीं लगा हुआ। अगर यहीं पे ये डेटा देखेंगे तो यहाँ पे जो है thousand separator के लिए यहाँ पे जो है कोमा लगा हुआ है। ठीक है, तो अगर इस डेटा में भी मुझे चाहिए कि thousand separator का यहाँ पे कोमा लगे तो उसके लिए क्या करेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगर इसको मुझे कोमा लगाना है इस टाइप से तो क्या करेंगे, सबसे पहला क्या करेंगे, इस पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ जाएंगे फॉर्मेट सेल में। ठीक है, जैसे ही फॉर्मेट सेल में जाएंगे तो यहाँ पे जो है आप जो है नंबर कैटेगरी में जो है नंबर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन आता है use thousand separator, like comma हो या जो भी हो। अगर आप इसको क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या है, कोमा का जो है ऑप्शन जो है आ जाएगा। तभी देखिए यहाँ पे three thousand four ninety five लिखा हुआ है, लेकिन इसके जगह कोई separator नहीं है कि थाउजेंड को जो है डिवाइड कर सके। अगर मैं यहाँ पे ओके कर देता हूं तो यहाँ पे देखिए अभी क्या हो गया, थाउजेंड का separator जो है आ चुका है। अगर यहीं पे मैं कुछ डेटा को यहाँ पे चेंज कर देता हूं, ठीक है, अगर अब देखिए तो यहाँ पे देखिए ninety four thousand seven ninety five आ गया है। उसी तरह से सेम वे में अगर यहाँ भी मुझे करना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करेंगे, सेम वही करेंगे। यहाँ पे देखिए thousand separator नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे भी थाउजेंड का separator लगाना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे जाना है फॉर्मेट सेल में। ठीक है, फॉर्मेट सेल में जाने के बाद यहाँ पे नंबर में और यहाँ पे यूज thousand separator को क्या करेंगे, एक्टिव कर देंगे तो आपका जो काम हो गया और इसको कर देंगे ओके। तो देखिए क्या हो गया, आपका जो थाउजेंड का जो separator है वो काम करने लगा, जो कि कोमा से स्टार्ट होता है और आप किसी भी सेल में जो है thousand separator को यूज कर सकते हैं। यहीं पे देखिए यहाँ पे जो है इसमें भी thousand separator चाहिए, आप यहाँ पे राइट क्लिक करके जा सकते हो या तो यहाँ पे नंबर वाले में जाके मुझे फॉर्मेट सेल में जाना है, यूज thousand separator कहेंगे, ओके करेंगे तो आप जहां भी लिखोगे थाउजेंड का तो ये separator जो है आपका एक्टिव हो जाएगा और इस तरह से जो excel सीट के अंदर जो है thousand separator जो है काम करेगा। तो किस तरह से thousand separator का यूज किया आपको पता चला। ठीक है, अगर कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए। तो इस वीडियो बस इतना ही, और मिलते कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.